हेलो नमस्कार, मैं अवधेश दीक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि CGL 2020 का नोटिफिकेशन आ चुका है, वैकेंसीज डिक्रीज हुई हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस बात को लेकर काफ़ी डिमोटिवेटेड होंगे कि इतनी कम वैकेंसीज हो गई हैं। यूट्यूब पर भी काफ़ी हद तक आपको यही देखने को मिल रहा है कि यार इतनी वैकेंसीज कम हो गई हैं, अब क्या होगा, मतलब काफ़ी एक नेगेटिव वाइब्स ही चल रही हैं। तो मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो के थ्रू आपको थोड़ा मोटिवेट कर सकूँ और अपनी कुछ स्टोरी जो CGL 15 में भी ऐसा कुछ हुआ था वो बताकर आपको कहीं ना कहीं मोटिवेट कर सकूँ कि जब मेरे साथ ऐसा हुआ तब मैंने क्या किया। ठीक है, तो बने रहिए वीडियो में, पूरी जान लगाएंगे कि आपको वो बात समझा पाए। देखिए, गुस्सा हमें भी है कि वैकेंसीज इतनी कम होती जा रही हैं, बट क्या मैं या आप उसमें कोई चेंज ला सकते हो? हम नहीं फाइट कर सकते पूरे सिस्टम से। This is the reality. We have got two options. पहले इस कोट को देख लो यार, इसको कुछ मैच करने की कोशिश करेंगे अपनी कंडीशन से। You have got two choices. अभी आपके पास दो चॉइस हैं, क्या या तो तैयारी कर सकते हो या महीने भर तक बात कर सकते हो कि यार वैकेंसीज कम कर दी। और अधिकतर ये कौन करते हैं, जो दो, दो, दो तीन अटेम्प्ट दे चुके हैं वो ज्ञान देते हैं इस बारे में कि अब नहीं होने वाला। वो बाकियों को जो नए स्टार्ट करते हैं उनको ज्ञान देते हैं। आज मैं पढ़ा रहा हूँ तो काफ़ी सारे मैसेज आ रहे हैं कि सर वैकेंसीज खत्म, अब क्या हम प्री भी ना दें? नहीं यार, वो चीज़ की ज़रूरत नहीं अभी, देखना आगे। अब you can either sit and cry और spread your wings and fly. तो यार या तो आप जान लगा सकते हो कि मैंने इस दिन के लिए तैयारी करी थी क्या, रुकने के लिए क्यों तैयारी शुरू की थी, उस बात को याद करो। अगर मान लो आपकी कल को रैंक टॉप 500 में आ गई तो आपको लगेगा नहीं क्या कि मैं फालतू में चिंतित हो रहा था इस बात को लेकर कि Vacancy साढ़े छः हज़ार है। ठीक है, तो वो होने की पहली बात तो आवश्यकता नहीं है। भाई हम नहीं चेंज कर सकते, हमारे पिताजी के पास इतना पैसा नहीं है, इतने बड़े कोई बिजनेस नहीं है कि हम ये तैयारी नहीं करें। अगर न होता इतना तो हम इस तैयारी में आते ही नहीं। अगर मुझे पच्चीस हज़ार की नौकरी उस दिन मिल गई होती इस तैयारी से पहले तो मैं ये तैयारी शुरू ही ना करता। ठीक है, तो हमारे पास कोई दूसरा चारा नहीं है, आप जानते हो, हम जानते हैं, तो अब क्या करें? तो तैयारी ऑप्शन है। एक महीना या तो वेस्ट कर दो, फिर बाद में कहो कि यार अब करूं क्या, अब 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 हो जाएगा क्या, चार महीने में हो जाएगा क्या, तो वो एक महीना अपना वेस्ट मत करो। ठीक है, चलिए, अगर आपको पता हो तो अब रीज़न क्या है उसका समझिए। कहीं ये वैकेंसीज बढ़ गई तो, अगर आपने देखा हो आईबीपीएस क्लर्क का फॉर्म आप भर रहे हो, हमें तो पढ़ाना है, हमें तो सब फील्ड की नॉलेज रखनी है। आईबीपीएस क्लर्क में हर साल दस हज़ार के आसपास Vacancy आती थी। इस बार कितनी आई थी? डेढ़ हज़ार आई थी। डेढ़ हज़ार के बाद पच्चीस सौ हो चुकी हैं, अब कह रहे हैं वो और बढ़ सकती हैं। आईबीपीएस क्लर्क का ये बात था। आईबीपीएस पीओ की बात करें तो हर साल लगभग साढ़े चार हज़ार के आसपास Vacancy आती थी। इस साल कितनी आई? डेढ़ हज़ार। एग्जाम के जस्ट आसपास या उसके एक आध दिन बाद क्या हो गया, वैकेंसीज कितनी होगी? साढ़े तीन हज़ार। पहले इस बात को चिंतित थे लेकर और यार वैकेंसीज कम होगी कम होगी, पढ़ नहीं रहे। यार पढ़ने ना पढ़ने से क्या है, आपको भी ये बात पता है कि अगर Vacancy पचास भी कर दी ना तो आप फॉर्म डालोगे, क्योंकि हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। यही एक कारण है भाई मैं रिजाइन नहीं कर रहा अपनी जॉब से, क्योंकि जैसा सरकार का चल रहा है कल को जीरो भी करते हैं और जीरो कर दें तो ज़्यादा अच्छा है। वो कहते हैं पचास से अच्छा जीरो करें, इतनी Vacancy अच्छा जीरो करें, कम से कम बच्चा अपनी जवानी तो बर्बाद ना करे यहाँ पर।
है। मेरे को भी भाई क्या है कि ये पता है ये फील्ड जो है बहुत ज़्यादा, ये Vacancy कभी करेंगे ये जीरो, तो जब करेंगे तो फिर नौकरी पे चले जाएंगे, बट वो कर दें तो वो ज़्यादा बेटर है सबके लिए कि यार 10 लाख में से 20 लाख में से पाँच छः हज़ार को मिल जाएगा, बाकी क्या करेंगे, तो वो बात है। चलिए आगे आते हैं, मोटिवेट करना है अपने आप को, ठीक है। देखिए पहली बार ऐसा हुआ है, अगर आप देखेंगे सारे साल के जो नोटिस नोटिफिकेशंस देखेंगे, ये 2017 का नोटिफिकेशन है, कहीं भी वैकेंसीज के बारे में बताया नहीं गया, vacancies will be intimated in due course, कहीं Vacancy के बारे में नहीं। ये देखिए 2018 का नोटिफिकेशन पूरा पीडीएफ फॉर्म में नहीं मिला, एक वेबसाइट से कुछ बातें मिली हैं। देखिए वहां भी यही था, Vacancy मेंशन नहीं है, the firm number of vacancies will be determined at least one month before the declaration of the result. मतलब जो एक्चुअल वैकेंसीज आती हैं, है ना, वो कब आती हैं, रिजल्ट बिल्कुल जो फाइनल रिजल्ट होता है, मतलब आपका टीयर वन, टीयर टू और डिस्क्रिप्टिव और टाइपिंग वगैरह के फाइनल रिजल्ट आने से एक महीने पहले हमें फाइनल वैकेंसीज पता चलती हैं। ये हो गया, वैकेंसीज का कोई नामो निशान नहीं है। ये देखिए 2000 कब का होगा, ये होगा 2018 का, या, या नहीं 2019 का है ये नोटिफिकेशन, हमने देखा 17, 18 ही 19। यहाँ पर भी देखिए वैकेंसीज बताई जाएंगी और कोई वैकेंसीज के बारे में नामो निशान नहीं है। ये देखिए CGL 2020, यहाँ पर पहली बार इनने वैकेंसीज बताई हैं, तो ठीक है ना, पहली बार वैकेंसीज बताई हैं। टेंटेटिव वैकेंसीज कब आती थी अगर आपको पता हो, अभी वो भी देखेंगे। टेंटेटिव वैकेंसीज आती थी जब हमारा प्री होता है, उसके आसपास कोई आरटीआई वारटीआई लगाता है, तब जाके हमें कुछ टेंटेटिव वैकेंसीज का पता चलता है। अभी ये जो टेंटेटिव वैकेंसीज बताई गई पता है कैसे जाती हैं, हर डिपार्टमेंट के पास क्या लेटर गया होगा कि बताइए आपके पास टेंटेटिव वैकेंसीज कितनी है, ठीक है। अभी किसी के पास उतना टाइम, देखो ये मैम हो सकता है कि साढ़े छः ही रहे, ठीक है, साढ़े छः हज़ार रहे, बट प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि हज़ार बारह सौ बढ़ेंगी। पिछले साल कितनी थी, साढ़े आठ थी ना, इस साल कितनी है, साढ़े छः, अगर ये हज़ार बारह सौ बढ़ गई फिर से आठ हज़ार के आसपास आ जाएगा, फिर हम क्यों रो रहे हैं। मैं ये चाह रहा हूँ कि आप जान लगाओ, क्योंकि इसमें हम कुछ कर नहीं सकते, तो उस वजह से मैं मोटिवेट कर रहा हूं कि भाई वैकेंसीज के लिए जो है डिपार्टमेंट के पास लेटर आया, अभी आपको पता है फरवरी या मार्च एंड अभी आने वाला है और दिसंबर अभी वैसे भी टाइम बारिंग चल रहा है। वैसे भी जब सरकार के पास सरकारी दफ्तरों में नोटिस पहुंचते हैं तो वो कह देते हैं टू बी रिपोर्टेड, अभी निकलने वाला है नोटिफिकेशन। कई डिपार्टमेंट ने बताया हो, कईयों ने कहा होगा to be, to be determined या टू बी रिपोर्टेड, ऐसे करके लिख दिया होगा, तो वो वैकेंसीज अब तक पहुंची नहीं है। जैसे देखिए ये आप देखेंगे ये CGL 2015 का नोटिफिकेशन है, आराम से देखना है ना। ये 2 मई, ये मेरे पास पड़ा हुआ था इसके कुछ डिटेल्स, तो इसलिए मैंने इसको उठाया। 2 मई को इसका नोटिफिकेशन आया, 2 मई को देखिएगा। टेंटेटिव यहाँ पर भी कुछ वैकेंसीज इसमें यहाँ पर बताई नहीं गई हैं, इसमें भी कहीं भी वैकेंसीज बताई नहीं गई, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है।
ये देखिए, ये रहा, ये वही रिजर्वेशन वाला जो काम चल रहा था यहीं पर है ना, वैकेंसीज एंड रिजर्वेशन। यहाँ पर भी देखिए रिजर्वेशन करके आ गया और यहाँ पर भी कोई वैकेंसीज के बारे में नहीं बताया, vacancy will be intimated in due course. कब आया था ये नोटिफिकेशन? 2 मई को, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए ये जो टेंटेटिव वैकेंसीज हैं ये 6/11 यानी कि 6 महीने बाद टेंटेटिव वैकेंसीज आई हैं। आप देख रहे हैं टेंटेटिव वैकेंसीज कितनी आई हैं, तो आप देख सकते हैं टेंटेटिव Vacancy आई है 7960 के आसपास। 7960 ये भी कब? 6 महीने बाद। तो इस हिसाब से मोटिवेशन ले लो यार अभी तो येट टू बी रिपोर्टेड है, कहीं उन्हें टू बी रिपोर्टेड करके डाल दिया होगा, जैसे बैंकिंग वाले में होता है वैसे यहाँ पर भी होता है। तो वहां पर वैकेंसीज कितनी थी आप देखिए, वैकेंसीज थी यहाँ पर 7960। फिर जब फाइनल नोटिफिकेशन आया या फाइनल जो वैकेंसीज आई देखिए कितनी आई हैं, ये है आपका सीजीएल 15 का, है ना, सीजीएल 15 की फाइनल Vacancy कितनी आई है, तो 7900 से कितनी होगी, देखिए 8560, 8560। फिर ये एक्स्ट्रा है, ये टोटल, ये फिर कुछ आ, अपना एक्स सर्विसमैन वाली कैटेगरी की होंगी, ये एक्स्ट्रा, इनका टोटल है 8500, यानी कि छः सौ सात, सात सौ बढ़ गई, 9600 था तो कितनी बढ़ गई अपनी 600 यहाँ बढ़ गई, 600 के बाद आप यहाँ देखो 500 यहाँ पे बढ़ गई, 1100 के आसपास, तो ग्यारह बारह सौ वैकेंसीज बढ़ गई। तो ये सोच लो कि अगर यहाँ ग्यारह बारह सौ बढ़ती हैं तो 78 के आसपास हो सकती हैं। और ये भी कब ग्यारह बारह सौ बढ़ी हैं, नोटिस आने के 6 महीने के बाद जो टेंटेटिव Vacancy आई थी उसमें और 1200 बढ़ गई। तो यहाँ मेरी कोशिश है आपको मोटिवेट करने की, है ना। चलिए आगे बढ़िए। अब देखो यही जो मैं आपको अपनी कहानी की बात बता रहा था, सीजीएल 14 मैंने दिया, 15 दिया, 14 के थ्रू एक्साइज, इनकम टैक्स 15 के थ्रू। रैंक में बहुत बड़ा चेंज था, जैसे 14 में मेरी रैंक थी 3850, 15 में कितनी आई, प्री प्लस मेंस तिरपन, फाइनल रैंक 71। अब देखो हुआ क्या था कि मैंने मेंस दिया, मेंस उतना खास गया नहीं। 14 में वैकेंसीज कितनी दिख रही है आपको, 15,500, मतलब 16,000 के आसपास मान लो पंद्रह, चौदह में Vacancy थी। अब भाई अब 15 देना था, फॉर्म भर दिया। अब 15 में जो ये वैकेंसीज हैं ये कितनी होगी, 8.5 के आसपास। अब 15 में 8.5 होगी और पहले टेंटेटिव तो 8 के आसपास आई थी। तो अब भाई साहब जो हमारे सीनियर वीनियर थे वो कहने लगे अब अब नहीं होने वाला, आधी Vacancy कर दी है। आप मुझे बताइए क्या 19 से 20 में वैकेंसीज आधी हुई हैं? नहीं हुई है, 8.5 से 6.5 हुई हैं, 6.5 में 1000 बढ़ जाएंगी, 7.5। किसी भी तरीके से यार मोटिवेट करिए अपने आप को, याद करिए कि तैयारी में घुसे क्यों थे, हमारे पास कोई और चारा नहीं है, समय बर्बाद नहीं करना एक महीना इस चक्कर में, ठीक है। तो वैकेंसीज 8 हो गई, कब, 16 से। अब क्या करें भाई, अब तैयारी करें ना करें, हमने कहा यार यूपीएससी तो करना नहीं है, अब तैयारी कर ही रहे हैं, कंटिन्यूटी में है तो कर लेते हैं। जान लगाई, जान लगाई। पहले चिंतित मैं भी रहा एक आध हफ्ते कि यार वैकेंसीज आधी कर दी, लेकिन फिर कहा कि चलो यार कोई बात नहीं, इस बार थोड़ा ठीक गया, अब और कोशिश करेंगे और मेहनत करेंगे, ठीक आ जाएगा। टॉप 100 में रैंक आ गई, वही मैं आपको कह रहा था ना, अरे 100 छोड़ो 1000 में भी आ जाएगी तो क्या हमें फ़र्क पड़ता है कि 8.5 है, 7.5 है, 6.5 नहीं ना। तो जो है उससे अपना बेस्ट शॉट देने की कोशिश करेंगे। ये I think हमने सारे बात कवर कर ली। एक छोटी सी बात ये, फाइनल ईयर वाले दे सकते हैं नहीं दे सकते? देखो फाइनल ईयर वाले नहीं दे सकते, ठीक है, मतलब कि जो अभी फाइनल ईयर में है, ये आपकी क्वालिफिकेशन कब देखी जा रही है, 1 जनवरी 2021, तो उससे पहले आपने ग्रेजुएशन कर ली हो, तो जब अगर अभी आप फाइनल ईयर में तो आप तो मई जून में करने वाले हैं, तो ये खत्म। एज, एज रेकनिंग की अगर बात करें तो वो भी कोई खास बड़ा मुद्दा नहीं है, वो सबसे बड़ा मुद्दा था पिछले साल CGL 2019 में। क्यों? क्योंकि तब इनने अगस्त से एज लिमिट को जनवरी किया था। अब एक बार तो जनवरी कर ही दिया, तो अभी उतना बड़ा मुद्दा नहीं है जितना कि पहले था, क्योंकि जिनको लॉस हो चुका है वो बाहर हो चुके हैं अपनी इस तैयारी से। तो ये बात आप समझ पा रहे होंगे I hope कि जो पिछले साल इनने किया उसमें सबसे, उसमें जिनको लॉस हुआ था वो बाहर हो चुके हैं, तो अब एज रेकनिंग का कोई मेजर इशू बनता नहीं है। लास्ट पॉइंट पर आते हैं कि कई सारे स्टूडेंट्स अब उठ उठ के जाग रहे होंगे, मैसेज कर रहे हैं पढ़ाते वक्त, सर अब 5 महीने बचे हैं, बताओ इसमें सिलेक्शन हो जाएगा क्या? पहली बात यार, तब से कहाँ सो रहे थे जब तक कोरोना चल रहा था, बोला था गोल्डन पीरियड ऐसा कभी नहीं आएगा, क्योंकि अभी कोई भी लगातार पेपर हो नहीं रहे, शांति के साथ बैठ के तैयारी कर सकते हो। और यार कैसे मैं कह दूं ये झूठ कि नहीं बेटा बस आप मेरा कोर्स परचेस कर लो हो जाएगा, है ना, कि अभी से हो जाएगा। यार सबसे ज़्यादा डिजर्विंग CGL 19 वाले वो कैंडिडेट हैं जो थोड़े से मार्क्स की वजह से रह गए, जो टॉप 20-30 हज़ार में है, और आप सोच रहे हो कि 5 महीने में हो जाएगा तुरंत। लेकिन ये सोचो कि यार अभी एक महीना हम पहले तो वेस्ट ना करें इस बातचीत में कि इनने जो है Vacancy कम कर दी, और जिसको करना है वो लग गया है, भले ये 5 महीने छोड़ो, इन 5 महीने को अच्छे से यूटिलाइज करो, चाहे अगले CGL में यानी 2020 वाले में अगर थोड़ी बहुत कसर कम रह जाए, प्री ना निकले तो अगला तो निकले। ऐसा थोड़ी अगर किसी ने कह दिया नहीं 5 महीने में नहीं निकलेगा तो हम अगली बार फिर तभी जागेंगे जब नोटिफिकेशन आ जाएगा। पहली बात, कई सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर फीस जो है अभी आप कम कर दो, हमें कोर्स परचेज करना है, तो हाथ जोड़ के विनती है, कहने के लिए मैं कह देता हाँ भाई ऑफर आ गया ले लो, भाई अपने कुछ उसूल है, जब भी ऑफर आता है उससे एक महीने पहले मैं बता देता हूँ, देखो आपका प्यार बहुत मिल रहा है, चीज़ें स्मूथ चलें, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, लेकिन भाई 500-600 रुपये से 300-400 रुपये से कुछ ना, जिसने पढ़ना है वो ले लेगा। लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि भाई जिसने अभी परचेज़ किया हो, आपसे तो मैं कह दूँ हाँ भाई ऑफर आ गया आज, जिसने अभी परचेज़ किया उसको बुरा लगेगा ना, भले वो मुझे कुछ कह ना पाए, सीधे फ़ोन नंबर तो है नहीं जो मेरे से बात करे, बट एक एथिकली ये बात सही नहीं लगती, इसलिए भाई पहले ही बता दिए 26 जनवरी को होगा, 2-3 दिन के लिए बस, ठीक है। जिसको अभी करना है वो यार प्लीज़ समझिएगा बात को, है ना। और भाई पूरी जान लगाई है नहीं लगाई है, ताकि आप पहले एक दिन का फ्री ट्रायल ले सको ऐप पर, हाँ है ना, क्या पूरा कोर्स जो है वो एक दिन पहले ही फ्री देख सकते हो without a payment of single rupee. किसी और ऐप में ऐसा है क्या? माइट भी शायद हज़ारों में किसी एक में हो, बट मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि एक स्टूडेंट आराम से पूरा सेटिस्फाइड होकर उसको चीटेड फील ना हो, वो तभी सब्सक्रिप्शन ले। मेन फिर ख़त्म करते हैं इस वीडियो को कि भाई जान लगा दो, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, हम आपके साथ हैं, आप मेन खुद अपने साथ हैं, आपके माँ बाप आपके साथ हैं, ये समय फिर नहीं आएगा, बर्बाद ना करो। अभी भी जितना टाइम है अच्छा टाइम है, बट अब आप इसमें और वेस्ट नहीं कर सकते। होगा इस बार नहीं होगा वो ऊपर वाले के हाथ में छोड़ो, आप अपना कर्तव्य करिए, जान लगा के पढ़िए, अब समय को बर्बाद करना बिल्कुल छोड़ दो, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, till then bye bye, take care, मेहनत करते रहिए।